आज की video उन लोगों के लिए जो Housing loan लेकर एक नया घर या फिर एक नई फ्लैट लेने के बारे में सोच रहे हैं, या फिर जो अपनी एग्जिस्टिंग घर है उसको ही रिनोवेट करने के बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि आज की video में मैं आपको लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन यानी कि LIC की जो Housing loan होती है उसके बारे में सारी की सारी जानकारी देने वाला हूँ। आपको बताने वाला हूँ लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन में जाकर हम किस तरह से Housing loan को अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन सी हमें डॉक्यूमेंट्स प्रेजेंट करनी पड़ेगी अगर हम Housing loan लेते हैं LIC में जाकर, आखिर क्या क्या ऐसी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जिसको हमको फुलफिल करना पड़ेगा और आखिर कितनी इंटरेस्ट हमसे चार्ज करेगी LIC against housing loan. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की video को फटाफट शुरू करते हैं। LIC की जो Home loan होती है वो Home loan दिया जाता है LIC housing finance corporation की तरफ से। अब LIC housing finance corporation एक ऐसी एंटिटी है जो सिर्फ और सिर्फ Housing loan ही ऑफर करती है और ये life insurance corporation of India की ही एक एंटिटी है। अब life insurance corporation of India के सभी ऑफिसेस में LIC housing finance limited की भी एक एम्प्लॉय यहाँ पर आपको मिल जाया करेगी और उनके पास जाकर ही हम LIC housing finance limited की तरफ से जो Housing loan दिया जाता है उसको हम यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब LIC housing finance limited की तरफ से जो Home loan दिया जाता है उस Home loan को कोई भी व्यक्ति अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो सैलरीड क्लास हो या फिर नॉन सैलरीड क्लास। अगर आप एक government salary package account holder है या फिर नॉन गवर्नमेंट सैलरी पैकेज जैसे कि प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉय है, तो भी आप LIC housing finance limited की तरफ से जो Housing loan दिया जाता है उसको अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आप एक नॉन सैलरीड क्लास जैसे कि बिजनेसमैन हो या फिर कोई प्रोफेशनल हो तो भी आप LIC में जाकर एक Housing loan apply कर सकते हैं। अब LIC की जो Housing loan होती है वो नए घर या फिर नई फ्लैट परचेस करने के लिए भी दिया जाता है या फिर जो एग्जिस्टिंग घर है उसको रिनोवेट करने के लिए भी दिया जाता है। से अभी आपकी जो घर है, आप एक मकान में रह रहे हैं, उस मकान को आपको और थोड़ा सा बड़ा करना है या फिर आपकी जो छत है उस पर से आपको और एक छत फिर से उठाना है, तो उसके लिए भी आप रिनोवेट करने के लिए भी LIC की जो Housing loan है उसको यहाँ पर ले सकते हैं। LIC की जो Home loan होती है उसकी जो मैक्सिमम Tenure रखी गई है वो रखी गई है तीस सालों की, या फिर जो भी एप्लीकेंट है उनकी जब भी साठ साल होगी वो साठ साल के अचीव होने से पहले ही उनको ये जो Housing loan है उसे क्लोज कर देना पड़ेगा। इसका मतलब ये हुआ अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनकी उम्र चालीस साल है तो आपकी जो मैक्सिमम Tenure आपको मिलेगी वो मिलेगी बीस सालों की, मतलब क्योंकि चालीस से बीस साल के बाद आपकी जो साठ साल उम्र हो जाएगी उसके बाद आपको Housing loan और यहाँ पर ऑफर नहीं किया जाएगा। अब अगर हम interest rate की बातें करें तो LIC housing loan की जो interest rate है उस पर बहुत सारे फैक्टर यहाँ पर मैटर करते हैं। सबसे पहली फैक्टर है अगर आप एक सैलरीड क्लास है तो आपकी जो interest rate है वो अलग होगी, अगर आप एक नॉन सैलरीड क्लास है तो आपकी interest rate यहाँ पर अलग होगी। आपकी जो सिबिल स्कोर यानी कि जो आपकी credit score है अगर आपकी हाई है तो यहाँ पर आपकी जो interest rate है वो कम होगी, या फिर अगर आपकी जो, अगर जो सिबिल स्कोर है वो ज़्यादा यहाँ पर लो है तो उस केस में आपकी interest rate यहाँ पर कम होगी। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं आखिर कितनी interest rate LIC हमसे चार्ज करती है अगेंस्ट एवरी यहाँ पर जो कंडीशन है उसके अगेंस्ट में।
अब LIC की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो इंटरेस्ट रेट Home loan पर चार्ज किया जाता है तो यहाँ पर सबसे पहला फैक्टर आ जाता है सिविल स्कोर। अब सिविल स्कोर में भी अलग अलग तरह से दिया हुआ है, सिविल स्कोर ग्रेटर देन और इक्वल टू 750, सिविल स्कोर 700 टू 749, तो अलग अलग सिविल स्कोर के लिए यहाँ पर अलग अलग इंटरेस्ट रेट चार्ज किया जाता है। और जो दूसरी कंडीशन रखी गई है वो ऑक्यूपेशन टाइप सैलरीड और प्रोफेशनल के लिए अलग है और नॉन सैलरीड और नॉन प्रोफेशनल के लिए यहाँ पर अलग है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं आखिर अगर सिविल स्कोर 750 है या फिर उससे ऊपर है, मतलब एक ऐसे व्यक्ति है जिनकी credit score काफ़ी अच्छी है और वो सैलरीड प्रोफेशनल भी है, तो उनकी कितनी इंटरेस्ट रेट यहाँ पर आ जाएगी। अगर सिविल की स्कोर 750 से ऊपर है तो अप टू 2 करोड़ 8.50% इंटरेस्ट रेट आ जाती है और 2 करोड़ से ऊपर अगर कोई अप्लाई करते हैं तो उनकी 8.70% आ जाती है। तो उसी केस में अगर देख लेते हैं मॉडरेट सिविल स्कोर 600 टू 699 और वो से यहाँ पर नॉन सैलरीड है तो उनके interest rate six nine point six five percent आ जाती है, up to fifty lakh nine point eight five percent, up to two crore और टेन परसेंट आ जाती है अप टू फिफ्टीन करोड़। और वहीं पर अगर सिविल स्कोर इतनी ही है और सैलरीड और प्रोफेशनल क्लास है तो इंटरेस्ट रेट थोड़ी सी यहाँ पर घट जाती है nine point five five percent, nine point seven five percent और नाइन पॉइंट नाइन जीरो परसेंट। तो सिविल स्कोर जितनी ज़्यादा होगी तो उतनी कम यहाँ पर इंटरेस्ट रेट आपको देना पड़ेगा, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। और अगर आप नॉन सैलरीड प्रोफेशनल है या फिर अगर आप एक बिजनेसमैन है तो आपको यहाँ पर सैलरीड क्लास से तो ज़्यादा ही इंटरेस्ट रेट पे किया जाएगा। तो इस तरह से हमारी ऑक्यूपेशन और हमारी जो सिविल स्कोर है वो डिसाइडिंग फैक्टर आ जाती है जो इंटरेस्ट रेट है उसको डिसाइड करने में। अगर सिविल स्कोर ज़्यादा है और अगर जो ऑक्यूपेशन है वो सैलरीड है तो उस केस में जो इंटरेस्ट रेट है वो काफ़ी कम आ जाती है इन कंपेरिजन टू वे व्यक्ति जिनकी सिविल स्कोर काफ़ी कम है और जो नॉन सैलरीड क्लास है। तो यहाँ पर सिविल स्कोर और जो ऑक्यूपेशन है वो काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है जो इंटरेस्ट रेट है उसको डिसाइड करने के लिए। अब अगर बातें करें Loan अमाउंट की, तो यहाँ पर जो मैक्सिमम Loan अमाउंट है उस Loan अमाउंट को डिसाइड किया जाता है जो हमारी Property है, जिस Property पर हम अपने घर बनाएंगे या फिर जिस फ्लैट को हम परचेज करेंगे उस Property या फिर उस फ्लैट की जो वैल्यूएशन होती है उसके बेसिस पर ही। अब चलिए फटाफट जाकर देख लेते हैं LIC की ऑफिशियल वेबसाइट में आखिर कौन-कौन से ऐसे फैक्टर है जो ये डिसाइड करती है मैक्सिमम Loan अमाउंट हमें कितनी मिला करेगी। मैक्सिमम Loan अमाउंट और रीपेमेंट पीरियड यहाँ पर आप देख सकते हैं। जो पहली आ जाती है condition loan to property cost, यानी कि जो हमारी Property कॉस्ट है उसके बेसिस पर ही हमारी जो Loan अमाउंट है वो यहाँ पर डिसाइड किया जाता है। अगर हम 30 लाख से नीचे Loan को अप्लाई कर रहे हैं तो हमारी जितनी भी Property कॉस्ट है उसके 90% तक हम loan amount as a maximum apply कर सकते हैं। अगर हम 30 लाख से 75 लाख के बीच Loan अमाउंट को अप्लाई कर रहे हैं तो हमारी जितनी भी Property वैल्यू होगी, जिस Property के अगेंस्ट में हम Loan ले रहे हैं उसकी 80% तक हम loan maximum loan amount apply कर सकते हैं। और अगर हमारी Loan अमाउंट 75 लाख से ऊपर है तो हमारी जो Property है, जो Property की वैल्यू है उसकी 75% तक ही हम मैक्सिमम Loan अमाउंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
और अगर हम रीपेमेंट पीरियड की बातें करें तो सैलरीड क्लास के लिए 30 साल है और नॉन सैलरीड क्लास के लिए यहाँ पर 25 साल रखा गया है। तो प्रॉपर्टी कॉस्ट के हिसाब से ही हम मैक्सिमम लोन अमाउंट को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब चलिए फटाफट देख लेते हैं आखिर कौन कौन सी ऐसी डॉक्यूमेंट है जो हमें सबमिट करना पड़ेगा जब भी हम अपनी जो Housing loan है उसे अप्लाई करते हैं LIC में जाकर। LIC में जाकर अगर हम Home loan को अप्लाई करते हैं तो हमें तीन प्रकार की डॉक्यूमेंट यहाँ पर प्रेजेंट करनी पड़ती है। सबसे पहले तो केवाईसी डॉक्यूमेंट, जहाँ पर आ जाती है पैन कार्ड, आधार कार्ड और अगर हम एनआरआई है तो पासपोर्ट चाहिए और Proof of residence. फिर यहाँ पर आ जाती है हमारी इनकम डॉक्यूमेंट्स। अगर हम सैलरी क्लास है तो सैलरी स्लिप या फिर फॉर्म 16 आ जाती है। बैंक स्टेटमेंट, हमारी जो 6 से 12 महीने की लास्ट 6 से 12 महीने की बैंक स्टेटमेंट है वो हमें सबमिट करना पड़ता है। या फिर अगर हम नॉन सैलरी क्लास है तो हमारी जो लास्ट 3 साल की इनकम टैक्स रिटर्न है उसे हमें प्रेजेंट करना पड़ता है। और अगर Property documents की बातें करें तो proof of ownership of property की डॉक्यूमेंट्स हमें यहाँ पर प्रेजेंट करनी पड़ती है। और अगर इन केस ऑफ फ्लैट्स हम फ्लैट परचेज करें तो अलॉटमेंट लेटर ऑफ बिल्डर या फिर सोसाइटी की जो भी अलॉटमेंट लेटर है वो हमें प्रेजेंट करनी पड़ती है। और हमारी जो टैक्स पेड रिसिप्ट है अप टू टू डेट वो भी हमें यहाँ पर प्रेजेंट करना पड़ता है। तो मेनली यही है LIC की Home loan स्कीम। LIC की जो Home loan स्कीम होती है खासकर उन लोगों के लिए है जिनको बैंकों के द्वारा आसानी से Home loan नहीं मिलता है, क्योंकि बैंकों में अगर Home loan लेना है तो यहाँ पर बहुत सारे कंडीशन है जिनको हमको फुलफिल करना पड़ता है। लेकिन LIC की जो Home loan है वो काफ़ी आसानी से लोगों को मिल जाया करती है। अगर आपके पास एक इंश्योरेंस पॉलिसी है LIC की, काफ़ी भारी भरकम इंश्योरेंस पॉलिसी है, तो उसको भी एज ए सिक्योरिटी रखकर हम LIC में Housing loan ले सकते हैं। तो आशा है इस video को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा। और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले video में, तब तक के लिए good bye and take care.